आपकी जो संस्था है सुरम्य, जो लगभग अब 2 दशक से ज्यादा पुरानी हो चुकी है, जहां इस नृत्य के प्रचार प्रसार के लिए काम होता है, किस तरह के रिएक्शंस हैं आज की जो यंग जनरेशन है, जो यूट्यूब की जनरेशन है, जो म्यूजिक में उसने बहुत सारा उसके पास एक्सपोजर है, वैसे ही डांस में बहुत सारा एक्सपोजर है, रियलिटी शोज हैं, इन सारी चीजों के बावजूद जो शास्त्रीय नृत्य है उसको लेकर आज की जनरेशन में किस तरह का एंथुजियाज्म है और किस तरह से वो रिएक्ट करते हैं जब आप उनसे कहती हैं कि ये बहुत साधना का काम है या ये एक ऐसा काम है जो एक जीवन में शायद पूरा नहीं सीखा जा सकता, या जब आप उनसे कहती हैं कि चुपचाप बस अभी सीखते जाओ, बस उसका नतीजा कब मिलेगा ये कोई नहीं जानता। तो ये जो इस तरह के टफ रिमार्क्स होते हैं जो शास्त्रीय कलाओं के साथ हैं, उस पर बच्चे किस तरह से रिएक्ट करते हैं?
जब मैं एक बात ये बोलना चाहूंगी कि मैं बच्चों को कभी भी ये नहीं कहती हूँ कि आप परफॉर्म नहीं करेंगे अभी। मेरी एक अलग मतलब सोच है कि अगर आप बच्चों को बीच बीच में अपॉर्चुनिटी देते रहें या उनको ये एक अवसर देते रहें, इसीलिए मैं सालाना एक वो करती हूँ प्रोग्राम जिसमें हर बच्चे को स्टेज पर कुछ ना कुछ, चाहे एक श्लोक ही क्यों ना हो या 4 स्टेप क्यों ना हो, वो प्रेजेंट करने का मौका देते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बच्चों को सीखते सीखते अगर अवसर मिलता रहता है तो बच्चों में एक प्रोत्साहन बना रहता है। और स्पेशली जो हमारी शास्त्रीय नृत्य की विधाएं हैं, जो एक ट्रेडिशन है कि 10 साल की ट्रेनिंग के बाद ही, पहले हम लोगों को तो ऐसे ही अवसर मिला कि भाई पहले आपको ट्रेनिंग लेनी है, उसके बाद ही स्टेज में अरंगेत्रम होगा और तब आपको मतलब आगे प्रोग्राम दिया जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा हटके ये करती हूँ कि बच्चों को प्रोग्राम धीरे धीरे, कभी छोटा सा, कभी छोटा एक आइटम, इस तरह से बीच बीच में बच्चों को अवसर मैं देती रहती हूँ, ताकि बच्चों में एक कॉन्फिडेंस भी रहे। जब वो स्टेज पर जाए तो वो पूरे नर्वस ना होके पर अपने अरंगेत्रम को <coughs> पूरे मतलब कॉन्फिडेंस के साथ वो निभाएं उसको। मेरा एक थोड़ा सा ये मैं अलग सोचती हूँ कि बच्चों को साथ साथ में अवसर देते रहना चाहिए, चाहे साल में एक बार ही क्यों ना हो, चाहे साल में 2 बार हो, बट इससे बच्चों में बहुत प्रोत्साहन। और मैं ये बताना चाहूंगी, सुरम्य संस्था में जितने भी बच्चे हैं वो शिक्षा लेते हैं, उसके साथ साथ कभी भी ये महसूस नहीं करते हैं कि मतलब उनको बहुत ज्यादा रोका जा रहा है, क्योंकि मैं बहुत फ्रेंडली रहती हूँ बच्चों के साथ और चाहती हूँ कि बच्चे प्यार से सीखें। स्ट्रिक्ट होना है वो कभी कभी होता है, जैसे कभी गलती ज्यादा ही होती रहे तो भी इतना स्ट्रिक्ट नहीं होना है कि बच्चे का इंटरेस्ट ही खत्म हो जाए। क्योंकि हम जब छोटे थे तो मुझे याद है कि मैं एक बार अपने स्कूल में अपनी डांस मैम के पास गई और मैंने बोला मुझे डांस में पार्ट लेना है, तो उन्होंने सीधा बोल दिया कोई जरूरत नहीं है, तुम्हें कुछ नहीं आता है, जाओ। तो वो चीज बहुत बुरी लगी उस समय। और ऐसा नहीं कि मैंने वहां से चैलेंज लिया, कुछ पता ही नहीं है, वो तो भूल गई थे मैं। तो मतलब ऐसी बातें होती हैं, कभी कभी टीचर बोल देते हैं और हमें शायद टीचर ने मन से ना कही हो, लेकिन बच्चे के मन पे क्या प्रभाव पड़ा है उस चीज को हमें थोड़ा सा सोचना चाहिए। तो इसलिए मैं हमेशा ये चाहती हूँ कि जो भी बच्चे नृत्य सीखते हैं, जो भी हैं या मेरे पास है या किसी और गुरु के पास है, सब गुरु बड़े प्यार से ही सिखाते हैं, ऐसा नहीं है। और आजकल फिर भी वो चीजें थोड़ी कम हो गई हैं, जैसे 10 साल या पूरा ट्रेनिंग होना है, फिर भी गुरु लोग अपॉर्चुनिटी देते हैं, अवसर देते हैं। बच्चों के टैलेंट पे निर्भर करता है कि बच्चा कितना हार्ड वर्किंग है। कुछ बच्चे हैं कि शौक के लिए आते हैं कि थोड़ा सा सीखेंगे, उनका भी पता लग जाता है। हमें बच्चों को सिखाते समय ये पता लग जाता है कि भाई बच्चा लॉन्ग टर्म में जाएगा या आगे जाके इसको प्रोफेशनल लेगा नहीं लेगा, या जितना सीखेगा मन से सीखेगा, हार्ड वर्किंग है या नहीं है। तो ये सब बच्चे जब सीखने आते हैं उनका पता लग जाता है। और मोस्टली वही बच्चे आते हैं। आजकल पेरेंट्स भी बहुत जागरूक हैं इस चीज में, वो लोग भी काफी प्रोत्साहित करते हैं अपने बच्चों को और चाहते हैं कि अपनी संस्कृति को आगे बढ़ाने में तत्पर रहें और सिखाते हैं। आगे जाके बच्चा करे ना करे, देखिए वो तो बच्चे पे निर्भर करता है, है ना, कि उसको किस तरीके से लेता है और आगे जाके उसको प्रोफेशनली करना चाहता है, या क्योंकि बच्चे फिर स्कॉलरशिप भी लेते हैं, आगे जाके स्टेज पे करते हैं और एक वक्त आता है कि भाई वो उसको प्रोफेशन ले लेते हैं। तो ये सब ग्रेजुअली होता है। हम कोशिश करते हैं कि जो हमने अपने गुरुओं से सीखा है वो हम अपने आने वाली पीढ़ी को सिखा सकें।
बिल्कुल, और यही अप्रोच होना भी चाहिए, क्योंकि हमने तो जब तकरीबन अब एक दशक होने को आए जब Raaggiri संस्था की शुरुआत की थी, तो कोशिश ही यही थी कि ये जो बच्चे डर जाते हैं इस आर्ट फॉर्म से, कि बच्चे को आप लेकर गए बहुत समझा बुझाकर कि चलो आज तुम्हें हम शास्त्रीय नृत्य का या शास्त्रीय गायन का कोई प्रोग्राम ले दिखाते हैं, और आप कामानी में लेकर गए और वहां जो उस्ताद जी आए या जो पंडित जी आए उन्होंने बैठते ही कहा कि 60 साल से ये इंस्ट्रूमेंट बजा रहा हूं लेकिन अभी तक बजाना सीख नहीं पाया, जो थोड़ा बहुत सीखा है वो कोशिश करके सुनाता हूं। तो मुझे लगता है कि आज की जनरेशन तो भाग जाएगी, उसको लगेगा कि अगर 60 साल में नहीं सीख पाएंगे तो फिर सीखने का फायदा क्या है। तो आसान करना होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये कला बहुत महान है, लेकिन इस कला को अगर हम इसकी कठिनाई बताकर अगर सिखाना चाहेंगे तो शायद रास्ता और जटिल होता जाएगा। एक सवाल और मुझे बताइए, आपने भारत में तमाम कार्यक्रम किए हैं और भारत के बाहर भी तमाम कार्यक्रम किए हैं। जो दर्शक है, क्या जब आप भारत में कोई प्रोग्राम करने जा रहे हैं, भारत के किसी हिस्से में कोई कार्यक्रम करने जा रहे हैं, तब का जो थॉट प्रोसेस होता है कि क्या करना है मंच पे, और जब आप let's say आप बाहर साउथ अफ्रीका या किसी और देश में कर रहे हैं, क्या कंटेंट सेम होता है या कंटेंट वहां के दर्शक के लिहाज से और यहाँ के दर्शक के लिहाज से कुछ दिमाग में माइन्यूट चेंजेस करने पड़ते हैं?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप एक पर्टिकुलर स्टाइल को दिखाना चाहते हैं, जो जैसे मैं अगर kuchipudi की बात करूं और मुझे kuchipudi नृत्य के लिए बुलाया जाता है, तो हम उसमें kuchipudi ही दिखाते हैं। ऐसा नहीं है कि भारतीय संस्कृति में और फॉरेन कंट्री में जाके हम अलग अलग चीजें दिखाएं। यस, ये पॉसिबिलिटी है कि अगर मान लीजिए कि हम स्वतंत्रता दिवस है तो स्वतंत्रता दिवस के लिए एक स्पेशल एक छोटा सा आइटम है उसको तैयार कर लेते हैं। या अगर हमें बाहर जाना है और बाहर हमें कहा जाता है कि हम अपने देश को, देश की संस्कृति को दिखा रहे हैं, तो देश की संस्कृति में kuchipudi नृत्य के माध्यम से हम kuchipudi आइटम ही दिखाते हैं और उसमें अपने देश का या कोई ऐसा एक ऐड कर देते हैं एक चीज जो कि क्रिएटिव भी होती है, at the same time keeping all tradition in our mind and we just represent that. तो ऐसा नहीं है कि कुछ स्पेशल बनाया जाता है। अगर यस, अगर कोई टॉपिक दिया जाता है, अगर मान लीजिए आप मुझे बोलेंगे मैं आपको ये एक टॉपिक देता हूँ, इसमें आपको kuchipudi नृत्य प्रेजेंट करना है, तो उसको हम फिर तैयार करके उस तरीके से ले जाते हैं। तो ये मतलब रहता है। जैसे मैं कभी भी फॉरेन कंट्री भी गई हूँ तो मैंने अपने ट्रेडिशनल आइटम्स ही पेश किए हैं, शब्दम्स हैं, कीर्तन है, हमारे जति स्वरम है या गणेश स्तुति है, तो उसी को हम इस तरीके से प्रेजेंट करते हैं कि उनको नया लगता है, उनको एक्सप्लेन करते हैं कि हम ये करने जा रहे हैं क्योंकि हमारे देश की संस्कृति है ये, हम उसी को एज it is, आप ऐसा नहीं कर सकते कि उनको समझाने के लिए हम लैंग्वेज के माध्यम से उनको बता दें कि हम ये कर रहे हैं। तो they really enjoy it and they appreciate, they don't want any change. देखिए, हर चीज में चेंज अच्छा भी नहीं है कि हर बार हम चेंज करते रहे, मैं ऐसा बिलीव करती हूँ। कुछ चीजें एज it is होना अच्छा लगता है, है ना। जो हमारा ट्रेडिशन है हम उसको एज it is रखें और उसके अलावा हम एक्सपेरिमेंट करें वो ठीक है, लेकिन हमारी संस्कृति को हम एज it is ले जाएंगे तो हमारी आने वाली पीढ़ी समझ पाएगी कि हाँ ये ऐसा था। अगर हर व्यक्ति चेंज करता रहेगा तो उसकी जो ओरिजिनलिटी है वो खत्म ही हो जाएगी, ट्रेडिशन खत्म हो जाएगा ना, फिर तो वो नयापन ही रह जाएगा उसमें। कोई अगर एक शब्दम है हमारे kuchipudi में, कृष्ण शब्दम है, तो अगर हम उसको एज it is नहीं करते तो हमें जो आज हमें आता है वो वैसा नहीं होता, वो चेंज होके आता। और जो गुरु लोगों ने सालों पहले, मतलब लगा लीजिए सेंचुरीज पहले जो कोरियोग्राफ किया वो अभी तक ऐसा ही चला आ रहा है। तो हम ये समझते हैं कि ये हमारा ट्रेडिशनल है आइटम, तो हम इसको ऐसे ही करना है आगे, और ये चीज आगे बढ़ाना हमारा धर्म है। प्रयोगात्मक चीजें करना बहुत अच्छी बात है, मैं उसमें भी बिलीव करती हूँ, पर ऐसा नहीं कि हर बार चेंज ही करते रहेंगे, वो भी ठीक नहीं लगता है। थोड़ा सा बस ये है कि हमें अपने ट्रेडिशन का पूरा ध्यान रखना चाहिए और उसमें आप एक्सपेरिमेंट करिए, कोरियोग्राफी करिए, बहुत अच्छी बात है।
मीनू जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे लिए समय निकाला और आपका गला ठीक नहीं था इसके बावजूद आपने समय निकाला, तो इसके लिए दोहरा धन्यवाद और ढेर सारी शुभकामनाएं हमारी संस्था की तरफ से, हमारी तरफ से, हमारे सब्सक्राइबर्स की तरफ से कि आप यूं ही इसी सकारात्मक सोच के साथ इस महान नृत्य परंपरा को आगे बढ़ाती रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।